हेलो दोस्तों, दो जून दो हज़ार तेईस में odisha के बालासोर शहर में एक ऐसा मनहूस दिन था जो कई लोगों के लिए भुलाया नहीं जा सकता। असल में दोस्तों हुआ कुछ यूं कि भारत में पहली बार एक साथ तीन ट्रेनें टकरा गई। लोग ट्रेन के अंदर खुशी खुशी अपने बच्चों, अपनी फैमिली के साथ चढ़े तो थे, लेकिन उनको क्या ही पता था कि ये सफर उनकी लाइफ का आखिरी सफर होगा।
शुक्रवार शाम odisha के बालासोर में एक बड़ा ट्रेन हादसा हुआ है। इसी बीच सबके मन में सवाल उठ रहा है कि आखिर इस हादसे के लिए कौन जिम्मेदार है।
असल में दोस्तों हुआ कुछ यूं कि गाड़ी नंबर बारह हजार आठ सौ इकतालीस coromandel express और गाड़ी नंबर बारह हजार आठ सौ चौसठ बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस दोनों पैसेंजर ट्रेन और एक मालगाड़ी के बीच में बहुत ही भयंकर से टक्कर हो जाती है। और दोस्तों अगर हम विकिपीडिया की रिपोर्ट को देखते हैं तो दो सौ पंचानवे लोग मारे गए और ग्यारह सौ पचहत्तर लोग बुरी तरीके से घायल हो गए। और दोस्तों ये दुर्घटना इक्कीसवीं सदी की चौथी सबसे बड़ी ट्रेन दुर्घटना में से एक थी। उन्नीस सौ पंचानवे में फिरोजाबाद के ट्रेन दुर्घटना के बाद ये भारत की सबसे बड़ी ट्रेन दुर्घटना में से एक है। खैर दोस्तों अब हम बात करते हैं कि ये दुर्घटना आखिर हुई कैसे। अगर दोस्तों हम रिपोर्ट की बात करें तो शाम के छह बज के चौवन मिनट पर coromandel express अपने मेन लाइन पर जा रही थी। उसकी जस्ट कुछ ही दूरी पर एक मालगाड़ी अपनी लूप लाइन पर खड़ी हुई थी। शाम के छह बज के पचपन मिनट पे अचानक से coromandel express अपने लाइन से डीरेल हो गई, जिसके कारण coromandel express के कुछ डिब्बे दूसरी पटरी पर आ गए। और दोस्तों ये घटना यहीं पर सीमित नहीं हुई। जिस ट्रैक पर कोरोमंडल के कुछ डिब्बे गिरे हुए थे उस पर बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस बहुत ही तेजी गति से आकर उन डिब्बों के साथ टकरा गई। और दोस्तों जिस समय कोरोमंडल के डिब्बों पर बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस जाकर टकराई थी उस समय बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस ट्रेन की जो रफ्तार थी वो एक सौ सोलह किलोमीटर प्रति घंटे की थी। और दोस्तों इसी वजह से सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। तो दोस्तों आपका क्या ख्याल है, क्या इस ट्रेन दुर्घटना को रोका जा सकता था? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल रोका जा सकता था अगर हमारे पास कवच सिस्टम होता। अब दोस्तों आप सोचेंगे ये कवच सिस्टम किस चिड़िया का नाम है। असल में दोस्तों भारतीय रेलवे ने चलती हुई ट्रेन की दुर्घटना को रोकने के लिए एक ऐसा सिस्टम बनाया जिसको हम कवच सिस्टम कहते हैं। ये ट्रेन को और भी ज्यादा सुरक्षा प्रदान करता है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं ये कवच सिस्टम काम कैसे करता है। असल में दोस्तों जब एक ही ट्रैक पर दो ट्रेन आ जाती है तो पिछली वाली ट्रेन को ऑटोमेटिकली पता चल जाता है कि हमारे आगे कोई ट्रेन है और वो ऑटोमेटिकली ट्रेन को रोक देती है बिना ड्राइवर के ब्रेक लगाए। बट दोस्तों इस सिचुएशन में कवच सिस्टम ने काम क्यों नहीं किया, अपना असर क्यों नहीं दिखाया, क्यों इतने लोगों को मौत के घाट जाने दिया? तो दोस्तों इसका सबसे बड़ा कारण ये था कि इस ट्रेन के अंदर कवच सिस्टम की सुविधा थी ही नहीं। और दोस्तों भारत में कवच सिस्टम अभी भी सिर्फ एक हजार अंठानवे किलोमीटर के रूट पर सिर्फ पैंसठ ट्रेनों में ही है। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना तो बिल्कुल मत जाना। ऐसी अमेजिंग वीडियो मिलते रहते हैं इस चैनल पे।